नमस्कार। तमिलनाडु भाजपा में और अन्ना द्रमुक के बीच में हो क्या रहा है, ये समझना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। रविवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चेन्नई में थे। वहाँ उन्होंने वेल्लोर में एक रैली को संबोधित किया। मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने पर देश के अलग अलग हिस्सों में भाजपा के बड़े नेता रैलियाँ कर रहे हैं। और वहाँ उन्होंने कहा भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से बात करते हुए उनकी बैठक में कि हमको लक्ष्य रखना चाहिए कि उनतालीस में से 25 सीटें एनडीए जीते। एनडीए का मतलब है भारतीय जनता पार्टी और अन्ना द्रमुक का जो गठबंधन है, उसमें हो सकता है बाद में कुछ छोटी पार्टियाँ भी शामिल हो जाएँ, लेकिन लक्ष्य ये है कि एनडीए 25 सीटें जीते। अब ये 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 जो है लक्ष्य जो है बड़ा एम्बिशियस लग सकता है, लेकिन पार्टियाँ ऐसे लक्ष्य निर्धारित करती हैं कार्यकर्ताओं को उत्साहित करने के लिए। ये तो बात का एक पक्ष हो गया। लेकिन उनके चेन्नई से लौटने के 24 घंटे बाद ही भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के अन्नामलाई ने एआईडीएमके पर हमला बोल दिया। उन्होंने एक इंटरव्यू में, एक टेलीविज़न चैनल को दिए इंटरव्यू में कहा कि जयललिता को मिलाकर तमिलनाडु की सारी सरकारें भ्रष्ट रही हैं, भ्रष्टाचार में तमिलनाडु बहुत आगे है। फिर उन्होंने कहा बल्कि पूरे देश में तमिलनाडु नंबर एक राज्य है भ्रष्टाचार के मामले में। अब जयललिता के बारे में ये अन्नामलाई को अच्छी तरह पता है कि जयललिता के बारे में कुछ भी बोलना, उसको लेकर अन्ना द्रमुक के लोग बहुत सेंसिटिव हैं। वो पनीरसेल्वम जो पार्टी से निकाले जा चुके हैं, वो भी समर्थन में आ गए अन्ना द्रमुक के कि जयललिता के बारे में ऐसी बात कैसे बोल सकते हैं आप। लेकिन अन्नामलाई का कहना है कि अदालत से सज़ा मिल चुकी है डीए केस में, तो बात उनकी भले सही हो, लेकिन सवाल होता है एक गठबंधन धर्म का जो याद दिला रही है अन्ना द्रमुक। और के अन्नामलाई कह रहे हैं कि हमको बताने की ज़रूरत नहीं है आपको कि गठबंधन धर्म क्या होता है, हम अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन ना लेकिन हम इस मुद्दे पर न तो पीछे हटेंगे न माफ़ी मांगेंगे। तो अब इसका मतलब क्या निकाला जाए? क्या भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु में अन्ना द्रमुक के साथ गठबंधन नहीं चाहती? तो गठबंधन अगर नहीं चाहती तो उसको तोड़ने का ये तरीका नहीं है, खुलेआम तोड़ना चाहिए। क्या अन्नामलाई जो है वो नहीं चाहते कि गठबंधन हो? ये तो ये तो सबको पता है कि अन्नामलाई चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी अकेले लड़े चुनाव, ये लोकसभा का भी उसके बाद विधानसभा का भी। उनको लगता है कि पार्टी के विस्तार का यही तरीका है। ये जो स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, जो ऐसी पार्टियों से गठबंधन होता है, खासतौर से भारतीय जनता पार्टी का जनसंघ से अब तक का इतिहास देखें तो उससे हमेशा फ़ायदा उन पार्टियों के साथ गठबंधन से हुआ है जो जनाधार में उससे छोटी हैं। तो उसका उसका फ़ायदा ये होता है कि भाजपा धीरे धीरे उनका जनाधार ले लेती है। लेकिन बड़ी पार्टियों के साथ जब गठबंधन करती है तो उसका असर ये होता है कि धीरे धीरे भाजपा का जनाधार सिकुड़ता जाता है। पंजाब में यही हुआ, महाराष्ट्र में यही हो रहा था 2014 से पहले तक। उसके अलावा आंध्र प्रदेश में यही हुआ जब चंद्रबाबू नायडू से समझौता किया। उससे पहले वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को 18 परसेंट अविभाजित आंध्र प्रदेश की बात कर रहा हूँ 18 परसेंट वोट मिले थे। आज ये हालत है कि विभाजित आंध्र प्रदेश में जो है वो भारतीय जनता पार्टी का वोट शेयर एक परसेंट से भी कम है। तो भारतीय जनता पार्टी की जो स्ट्रेटजी है उसमें प्रेफरेंस ऐसी पार्टियों को दी जाती है जो जनाधार में उससे कम हो, कमज़ोर हो, छोटी हो। क्या अन्नामलाई उस रास्ते पर चलना चाहते हैं? चलना चाहते हैं ये तो हो सकता है, लेकिन क्या उनका और शीर्ष नेतृत्व का तालमेल नहीं है या दोनों की मिली भगत है? क्या पार्टी का शीर्ष नेतृत्व भी चाहता है कि ये गठबंधन टूट जाए? दूसरा कारण क्या हो सकता है? हो सकता है कि गठबंधन तोड़ना नहीं चाहते हैं, लेकिन दबाव बनाना चाहते हैं। जिस तरह से एम के स्टालिन लगातार भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर है, नंबर दो की पार्टी होने के बावजूद अन्ना द्रमुक पर उतना हमला नहीं होता है। अन्ना द्रमुक की तुलना में कई गुना ज़्यादा भाजपा पर हमला होता है। तो भाजपा परसेप्शन में जो है वहाँ नंबर दो की स्थिति में नज़र आती है, ज़मीन पर नहीं है। ज़मीन पर तो अन्ना द्रमुक द्रमुक ही द्रमुक के बाद सबसे बड़ी पार्टी है। तो इसलिए जो है भारतीय जनता पार्टी ऐसा लगता है कि ये दबाव की राजनीति कर रही है कि आखिर में गठबंधन हो लेकिन उसकी शर्तों पर हो। क्या ऐसा हो पाएगा या क्या इस इस तरीके से हो पाएगा? क्योंकि क्योंकि एक प्रस्ताव पास किया अन्ना द्रमुक ने अपनी पार्टी में के अन्नामलाई के खिलाफ और कहा है कि अगर वो माफ़ी नहीं मांगते हैं, अपना बयान वापस नहीं लेते हैं, तो अन्ना द्रमुक गठबंधन तोड़ने की हद तक जा सकता है। ये अल्टीमेटम उन्होंने बीजेपी को दे दिया है। अब जवाब बीजेपी को देना है कि वो गठबंधन चाहती है या नहीं, और अब गठबंधन चाहती है तो किन शर्तों पर चाहती है। अन्नामलाई जो बोले वो अपनी ओर से बोले या केंद्रीय नेतृत्व की मंजूरी से बोले, ये सारे सवाल हैं जिनका जवाब लोग जानना चाहते हैं। जवाब मिलेगा भी, जल्दी ही मिलेगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा तो इंतज़ार करना पड़ेगा। तो आज का अंक में इतना ही। नमस्कार।